Hello guys, कैसे हैं आप सभी। दोस्तों अगर आप अपने कंप्यूटर में gta 5 को ओपन करने जा रहे हो, इसको ओपन करने का तीन तरीका होता है। एक तो हम rockstar game launcher के जरिए ओपन कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट इसको क्लिक करके हम ओपन कर सकते हैं gta 5 को, या फिर हम स्टीम को ओपन करके इसके अंदर से भी gta 5 को ओपन कर सकते हैं। आप तीनों तरीके को अप्लाई करके देख लिए होगे, उसके बाद भी आपके में gta 5 open नहीं हो रहा होगा। अब ये ओपन नहीं होता तो दो तीन प्रॉब्लम आता है, उन प्रॉब्लमों को सबसे पहले मैं बताता हूँ। इसमें से कोई भी होगा तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। एक तो रहता है launcher not opening करके आ जाता है प्रॉब्लम, और एक प्रॉब्लम आता है अगर आप ऑफलाइन गेम खेलना चाहते हो gta 5 में तो offline mode error करके एक प्रॉब्लम आ जाता है। और एक प्रॉब्लम जो जनरली ज़्यादातर आता है वो रहता है हम इनमें से किसी भी ऑप्शन में क्लिक करते हैं लेकिन वो ओपन ही नहीं होता। जैसे हम rockstar गेम को क्लिक कर रहे हैं ओपन करने के लिए, लेकिन ये ओपन ही नहीं हो रहा है, बहुत समय तक वेट करने के बाद भी ओपन नहीं हो रहा है। और कई बार मेरे साथ भी हुआ है, gta 5 को मैं यहाँ पर ओपन करने का कोशिश करता हूँ दो तीन बार क्लिक करके या फिर ऐसे करके भी ओपन करने का कोशिश करता हूँ, उसके बाद भी ये ओपन नहीं होता। तो इस सिचुएशन में हम लोगों को क्या करना है, तो जो भी इस वीडियो में मैं सोल्यूशन बताने वाला हूँ, जितना मैं प्रॉब्लम आप सभी को बताया उन सभी में वर्क करेगा। बस आपको इस वीडियो को लास्ट तक देख लेना है, बहुत ही छोटा सा वीडियो रहेगा और बहुत ही ज्यादा ईजी वे आप सभी को बताने वाला हूँ। और गाइज आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो प्लीज यार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखो, अगर आप gta 5 को यहाँ से भी ओपन करने का कोशिश कर रहे हो डायरेक्ट gta 5 में क्लिक करके, या फिर स्टीम को ओपन करके यहाँ अंदर से gta 5 को ओपन करने का कोशिश कर रहे हो और उसके बाद भी आपके में एरर आ रहा है launcher not opening करके, तो इसका मतलब है आपके rockstar game launcher का बात हो रहा है यहाँ पर, इसी का कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है जिसकी वजह से इन दोनों में से आप ओपन करने का कोशिश कर रहे हो तो ऐसा एरर आपके में आ जा रहा है। तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको rockstar game launcher को ओपन करके देखना है। इसको आप ओपन करेंगे तो डायरेक्ट आपके में वो प्रॉब्लम शो हो जाएगा। अगर नहीं होता और ये डायरेक्ट ओपन हो जाता है तो इसके अंदर भी gta 5 को ओपन करने का ऑप्शन रहता है, इसमें से आप ओपन करके देखिए। और वैसे अब इन दोनों में वो प्रॉब्लम दिखाई दे रहा है, तो ये वाला जो rockstar game launcher है ये तो ओपन होगा ही नहीं। तो इस सिचुएशन में क्या करना है, इसको आपको एक बार अनइंस्टॉल करना है और उसके बाद फिर से आपको इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो वो आपको कैसे करना है, उसके लिए सिंपली आपको सर्च बॉक्स ओपन करना है अपने विंडो का, और उसके बाद नीचे में अनइंस्टॉल करके आपको सर्च करके देखना है। सर्च करेंगे तो ये वाला ऑप्शन आपके में आ जाएगा, जरूरी नहीं है ऊपर में ही आए, कई बार नीचे में भी आ जाता है। तो इस ऑप्शन को सिंपली आपको क्लिक करना है। इसको क्लिक करेंगे तो हमारे पीसी में जितना एप्लीकेशन है सभी का यहाँ पर लिस्ट आ जाएगा और यहाँ पर सर्च का भी ऑप्शन है, तो इसमें सिंपली रॉकस्टार लिख करके हम लोग को सर्च कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर दो ऑप्शन आ रहा है, एक rockstar game social club और एक rockstar game launcher. तो इसमें सिंपली गेम launcher को हम लोग को अनइंस्टॉल करना है। यहाँ पर अनइंस्टॉल का ऑप्शन मिल जाएगा, इसको क्लिक करके सिंपली इसको अनइंस्टॉल कर लेना है। लेकिन यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है 235 MB का है, तो आपके पास डेटा रहेगा तभी इसको अनइंस्टॉल करना है। अनइंस्टॉल करने के बाद आपको क्या करना है, इसको डाउनलोड कैसे करना है फिर से, तो उसके लिए आप gta 5 को ओपन कर सकते हैं या फिर स्टीम के जरिए आप gta 5 को ओपन करने जाएंगे तो डायरेक्ट ये बता देगा कि आपके में rockstar game launcher नहीं है, उसको आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। वहीं पर से आपके में इंस्टॉल का और डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, उसमें से आप इजीली इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और जब ये डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद आपके में आईडी क्रिएट करने के लिए बोला जाएगा, तो आपको आपका पुराना वाला आईडी को ही लॉगिन करना है इसमें। जब gta 5 को आप डाउनलोड किए थे उस समय आप बनाए होंगे rockstar game launcher का आईडी, उसी को लॉगिन करना है। अगर आप भूल भी गए होंगे तब इसमें फॉरगेट पासवर्ड करके ओपन कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अब दूसरा और सबसे कॉमन प्रॉब्लम के बारे में बात करते हैं। अगर हम rockstar गेम को डबल क्लिक करके ओपन कर रहे हैं या फिर ऐसे करके भी ओपन कर रहे हैं ऑप्शन से जा करके, उसके बाद rockstar game launcher ही ओपन नहीं हो रहा है, कुछ भी एरर नहीं आ रहा है लेकिन ओपन भी नहीं हो रहा है बहुत समय वेट करने के बाद भी। या फिर हम gta 5 को डायरेक्ट ओपन करने का कोशिश कर रहे हैं डबल क्लिक करके या फिर ऑप्शन से, तब भी ओपन नहीं हो रहा है। या फिर इसके जगह पे अगर हम स्टीम को ओपन करने जा रहे हैं और ये भी ओपन नहीं हो रहा है, तो इस सिचुएशन में एक ही प्रॉब्लम रहता है, चाहे ये सिर्फ gta 5 game हो या फिर बाकी और कोई ऐप हो। अगर ऐसा कोई भी प्रॉब्लम आता है उसको आप डबल क्लिक कर लिए या फिर ओपन के ऑप्शन पे क्लिक कर लिए और वो ओपन ही नहीं हो रहा है, उसका मतलब सिंपल सी बात है वो अटक चुका है, मतलब वो रनिंग है लेकिन अटक चुका है, सामने पे आया नहीं है, आपको डिस्प्ले नहीं हो रहा है, तो उसको आपको कट करना पड़ता है। कैसे करना है उसके लिए सिंपली आपका जो टास्क बार दिखाई देता है ना नीचे में, ये वाला जो ऑप्शन रहता है नीचे तरफ, इसमें आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर टास्क मैनेजर करके शो होगा। सबसे नीचे में आना है माउस को, ठीक है, सबसे नीचे में ला करके ही राइट क्लिक करेंगे तभी ये ऑप्शन आएगा और इसमें टास्क मैनेजर का ऑप्शन है, इसको हम लोग को क्लिक करना है। अब क्लिक करेंगे तो हो सकता है आपके में ऐसे ही छोटा सा बॉक्स खुल करके आए, तो यहाँ पर मोर डिटेल्स करके एक ऑप्शन रहता है, इसको हम लोग को सिंपली क्लिक करना है। इसको जैसे ही क्लिक करेंगे हमारे पीसी में जितना भी सॉफ्टवेयर रनिंग है वो सभी यहाँ पर शो होने लगेगा, जितना भी चीज। अब देखिए माइक्रोसॉफ्ट एज भी यहाँ पर शो हो रहा है, ये रनिंग है, कुछ ना कुछ हम लोग का मेमोरी को यहाँ पर यूज कर रहा है माइक्रोसॉफ्ट एज। जबकि यहाँ पर देखेंगे तो मैं कोई भी माइक्रोसॉफ्ट एज को ओपन नहीं किया हूँ, मतलब कोई भी ब्राउजर मेरे पीसी में ओपन नहीं है। तो ऐसे ही आपके में भी हो सकता है आपको सामने पे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है लेकिन ये ओपन रहता है यहाँ पर। अगर ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है तो मैं हंड्रेड परसेंट बोल सकता हूँ यहाँ पर आपको ढूंढने पे वो सभी मिल ही जाएगा। अगर आपका rockstar गेम के साथ ऐसा प्रॉब्लम आ रहा होगा तो सिंपली आपको इस लिस्ट में rockstar गेम को फाइंड करना है। नीचे आप स्क्रॉल करते जाएंगे तो सिंपली आपको दिख जाएगा। कई बार हो सकता है आइकॉन आपको दिखाई न दे तो आप नाम से भी उसको देख सकते हैं। और अगर आपको इसमें मिल नहीं पा रहा है तो इसमें सर्च करने का एक तरीका भी रहता है। यहाँ पर कोई सर्च बॉक्स नहीं है, फिर भी आपको इसमें क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर ऊपर जो है इसमें क्लिक कर लेना है और उसके बाद उसका फर्स्ट लेटर आपको टाइप करना है। जैसे कि मैं अभी रॉकस्टार तो मेरा रनिंग नहीं है तो माइक्रोसॉफ्ट एज में देखा हुआ था वो रनिंग था, तो सिंपली इसमें क्लिक करना है और उसके बाद मैं एम पे प्रेस करूंगा तो यहाँ पर जितना भी एम वाला प्रोसेसिंग में रहेगा वो सब आ जाएगा। यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट नेटवर्क रियल टाइम ये भी आ गया, माइक्रोसॉफ्ट एज भी आ गया। तो इस तरीके से आप सर्च कर सकते हो। सर्च के बॉक्स का कोई जरूरत नहीं है, सिंपली इसमें क्लिक करना है और उसके बाद उस सॉफ्टवेयर का फर्स्ट लेटर को आपको टाइप करना है, फिर वो सब आ जाएगा यहाँ पर, तो उनको आपको सर्च करना पड़ेगा। और ऐसे ही बहुत बार होता है हम लोग gta 5 को ओपन करते हैं और ये ओपन नहीं होता, सामने पे कुछ भी नहीं दिखाई देता, टास्क बार में कुछ भी दिखाई नहीं देता, लेकिन ये ओपन होता ही नहीं है और यहाँ पर प्रोसेसिंग में अटका रहता है, जिसके वजह से हम डबल क्लिक करते हैं तब ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता। तो सिंपली ये इसको ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, अगर आपको मिल गया gta 5 यहाँ पर दिखाई देने लगा आपको, ठीक है, तो उसके बाद यहाँ पर राइट क्लिक करना है, उसके ऊपर आकर के राइट क्लिक करने के बाद एंड टास्क का एक ऑप्शन मिलेगा फर्स्ट में ही, उसी को आपको क्लिक कर देना है। कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता इसको क्लिक करने से। देख लीजिए मेरे माइक्रोसॉफ्ट एज दिखाई दे रहा है, मैं इन सभी को एंड टास्क कर दिया, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता इससे, ठीक, कभी भी हम कर सकते हैं। जब ओपन करते हैं तब फिर बाकी सब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है और आसानी से ओपन हो जाता है। तो इसी तरीके से उस टास्क को हम लोग को एंड कर देना है। एंड करने के बाद जब हम gta 5 को ओपन करने का कोशिश करेंगे तो ये 100% ओपन हो जाएगा, आपके में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। और फिर भी आपके में प्रॉब्लम आ रहा होगा तो हो सकता है फिर से वैसे ही प्रॉब्लम हो गया होगा। कभी-कभी अगर लो एंड पीसी रहता है तो कई बार हो जाता है, तो फिर से एक बार ट्राई कर लेना है, मतलब दो बार कम से कम आपको ट्राई करके देख लेना है। और ऐसा अगर आपके में बार-बार ही आ रहा होगा तो आप कमेंट कर दीजिएगा मुझे, उसके लिए भी मैं एक वीडियो बना दूंगा, उसको भी सॉल्व करने का एक तरीका रहता है अगर बार-बार आपके में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, लेकिन एक आध बार आ रहा है तो आप मैनुअली जाकर भी कर सकते हैं। और इसके बाद बचा एक last problem GTA 5 offline mode error करके, तो rockstar game launcher को आप अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल करेंगे तो इसमें जो भी प्रॉब्लम रहेगा gta 5 का वो सब सॉल्व हो जाता है। तो बस इसी को आप अनइंस्टॉल इंस्टॉल करेंगे तो वो प्रॉब्लम भी आपका सॉल्व हो जाएगा। और बाकी जितना प्रॉब्लम है वो सभी आप टास्क बार से उसको एंड टास्क करके सॉल्व कर सकते हैं। सो आई होप दोस्तों आज की यह वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होगा। अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा गाइस तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए यार अब मिलते हैं हमारे किसी और वीडियो में, अभी के लिए सभी को बाय बाय।